पियम मोधी की सुरक्षा का जिम्मा स्पेशल कमांडों के साथ ही यूपी पुलिस के जवान भी समभा लेंगे इसके लिए तीन डियाईजी, सत्रा एसपी, चालेस एसपी, असी डियासपी, नबे निरेक्षक समेच 6,000 पुलिस कर्मी सुरक्षा का मोचा समभा लेंगे प्रधाम मंत्री के आयोधिया आगमन कुलिकर सुरक्षा का कड़ा जाल बुना गया है, पूरी आयोधिया में करीब 6,000 सुरक्षा कर्मी तैनाद कर्गे से चापनी में तब्देल कर दिया गया है एरपोर्ट आयोधिया धाम रेलवे स्टेशन की सुरक्षा की कमान स्पीजी ने संभाल ली है, धर्मपत वा रामपत पर ठेड़ी बाजार तक सड़की दोनों पटरियों पर बैरिकेडिन लगा कर आवगमन प्रतिबन देथ कर दिया गया है धर्मपत से रामपत तकी करीब 4 किलो मिट्र की दोरी पर सड़क के दोनों और बांस बल्लियों वा लोही की जाली से बैरिकेडिन की गई है, इससे दोनों पथों पर बली महलों से मुख्य मार्ग पर आने वाला मार्ग बंद हो गया है इन संपर्ग मार्गों पर 4,3 पर P.A.C. पुलिस बल के साथ यातयाद कर्मियों को तैनात किया गया है प्रदान मंत्री की रोड़्शों के दोरान आमचनता सड़क किनारे बने फुट पात पर खड़ी हो सकेगी वही नया गाठ हनुमान गड़ी, चौराहा, श्री राम चनव भूमी, मार्ग की प्रवेश द्वार, रेलवे स्टेशन, मोड तेड़ी वाजार समेद अन्य सम्वेदन श्रीलेस्थानों पर आर एफ, सी आर पी अफ की भी तैनाती की गई है मुखे समरोज तर एएरपोर्ट वा रेलवे स्टेशन को स्पी जी ने अपनी निगरानी में ले दिया है, यहां एनस्जी वा एटेस की कमांडों भी तैनात किये गए हैं एडी जी पिऊश मोडिया ने बताया कि ड्रोन वा सी सीटीवी के माधिम से कारिक्रमिस्तल और आयोध्य की निगरानी की जा रही है आपको बतादी कि रामनगरी की प्रवेश द्वार पर लगे, बैरियर शुक्रवार सुबसे ही गिरा दिये गए, ड्यूटी पर तैनात अधिकारियों के वैवस्ता में लगे बहानों के अलाबा, अन्य चार पहिया बहानों को आयोध्य में प्रवेश नहीं दिया गया अधिया चाराहा लतमंगेश कर चौक, साकेद पेशोर पांप बैरियर, हनुमान गुपा राम घाट, विद्यकुंड चाराहा समेत अन्य स्थानों से सिर्फ दो पहिया बहानों को ही प्रवेश दिया गया, शुक्रवार शनवार की आधी राद से हाईवे को भी बंद कर दि आमारुजाला, चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताजा खबरें, वो भी HD क्वालिटी में, और हाँ, बैल आइकन दमाना ना भूले, ताकि हर खबर हो आपके घर, आमारुजाला, निश्पक्ष, निर्भी, निरंदर